तो friends, welcome back to my YouTube channel learn science. और आज की ये वीडियो जो है chapter number three fibre to fabric का पार्ट फाइव है। पिछली वीडियो में हमने सेरिकल्चर का थियोरेटिकल मेथड पढ़ा था। इस वीडियो में हम उसको डायग्रामेटिकली समझने की कोशिश करेंगे, यानी कि उसके पिक्चर्स देख करके उसको जो है स्टेप बाय स्टेप किस तरह होता है, जितने स्टेप्स हैं उसके, उसको डायग्रामेटिकली समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है आ, ये थ्योरी लिखी हुई है इसकी, इसके प्रोडक्शन की सारी आ, मतलब के सिर्फ लिखा हुआ है, अभी इसको बताया नहीं गया है। तो हम जो है आज इसको डायग्रामेटिकली समझने की कोशिश करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टेप फर्स्ट है the healthiest moth are chosen for breeding and laying eggs। के जो सबसे तंदुरुस्त जो मोथ होते हैं, सबसे तंदुरुस्त जो सिल्क वॉर्म सॉरी सिल्क जो मोथ होते हैं या फिर सिल्क के इंसेक्ट आप बोलें, उनको जो है चूज़ किया जाता है ताकि वो अच्छी क्वालिटी के जो है अंडे दें और अच्छी क्वालिटी के उनसे अच्छी क्वालिटी का सिल्क बनाया जा सके, सिल्क थ्रेड जो है प्रोड्यूस किया जा सके। और स्टेप टू है the larvae that emerge the larvae that emerge once the egg hatch are fed mulberry leaves, they continue feeding for twenty to thirty-five days। कि जो लार्वे जो अंडे के अंदर, जैसे ही अंडे को गर्म जगह पे रखा जाता है, अंडे को आ, सेका जाता है, तो उसके बाद जो उसके अंदर से कैटरपिलर्स निकलते हैं उनको जो है मलबेरी, मैंने आपको पहले भी बताया था कि मलबेरी लीव्स यानी कि शहतूत के पत्ते को आ, पत्ते उनको खिलाए जाते हैं। उनको बीस से पैंतीस दिनों तक शहतूत के पत्ते ही खिलाए जाते हैं। और when the silkworm is about thirty five days old, it starts spinning cocoon around itself. This process takes about three to seven days to complete। के जैसे ही सिल्क वॉर्म जो है वो थर्ट यानी कि पैंतीस दिनों का हो जाता है, थर्टी फाइव डेज ओल्ड हो जाता है, तो वो अपने चारों तरफ अपने दोनों सर पे जो उसके ग्लैंड्स लगे हुए होते हैं उससे एक फिलामेंट जो है वो सेक्रेट करना शुरू कर देता है, जिसको हम लोग, और वो अपनी बॉडी के चारों तरफ जो है पूरा उसको घेर लेता है, यानी कि बॉडी के चारों तरफ स्पिन बॉडी के चारों तरफ जो है लपेट लेता है, और उसी को हम जो है, और वो जो है उसी प्रोसेस को हम कुकून बोलते हैं, उसी चीज़ को हम कुकून बोलते हैं। और वो जो है इस कुकून को बनाना तीन से सात दिनों तक, यानी कि या तो तीन दिन से या चार दिन या पाँच दिन या सात छः सात दिनों में जो है वो इस कुकून को बनाना कंप्लीट कर लेता है। तो स्टेप फोर है the pupae inside the, और उसके और कुकून के अंदर जो है आपने पढ़ा था पहले कि कुकून के अंदर जो है सिल्क वॉर्म अपने लाइफ के सेकंड स्टेज यानी कि सिल्क वॉर्म जो है एक प्यूपा बन जाता है। उसके बाद चैप्टर ये सॉरी स्टेप फोर है, स्टेज फोर है, the pupae inside the cocoon are killed by putting the cocoons in hot water which kills the worms as well as loosen the filaments। के जो प्यूपाई होते हैं, वैसे तो सिंगुलर प्यूपा होता है लेकिन उसका प्लूरल जो है प्यूपाई होता है। जिस तरह लार्वा का सिंगुलर लार्वा होता है और प्लूरल लार्वे होता है, उसी तरह कि जो उसके अंदर जो प्यूपा होते हैं उनको एक बहुत ही ज़्यादा गर्म पानी में रखा जाता है ताकि वो अंदर से मर जाए उसके अंदर से, और जो है और जो उनका धागा है, क्योंकि वो जो है अपने धागे को बहुत ज़्यादा टाइटली स्पिन करते हैं, और या फिर अगर उनको ऐसे नंगे हाथों से खोला जाएगा तो वो टूट भी सकता है वो धागा, तो इसलिए उनको उसको गर्म पानी में रख दिया जाता है। जितने ये कुकून्स होते हैं आप लोग देख सकते हैं, उनको गर्म पानी में रख दिया जाता है ताकि वो जो है वो फिलामेंट को लूज़ कर दें, यानी कि ढीला कर दें थोड़ा सा, ताकि उसको निकालने में आसानी हो और वो निकालने के बीच में टूटे ना। और जो है जो उसके अंदर जो कीड़ा ज़िंदा रहता है, जो प्यूपा ज़िंदा रहता है, वो हॉट वाटर उसको भी मार देता है। तो खैर स्टेज फाइव है हमारा, one of the silk thread is pass through an eyelet and the thread reeled into the wheel. के जो थ्रेड होता है वो जो है एक आईलेट यानी कि एक छोटी सी कैप्सूल से गुजारा जाता है, एक छोटी सी आ, आप लोग कहें हाँ एक छोटी सी कैप्सूल से गुजारा जाता है, जिसमें कि क्योंकि एक एक जो फिलामेंट जो वो सेक्रेट करता है वो बहुत ज़्यादा बारीक होता है कि उससे एक मजबूत धागा बनाना जो है उससे एक मजबूत कपड़ा बनाना इम्पॉसिबल होता है। तो तो बहुत सारे फिलामेंट्स को एक साथ ट्विस्ट कर दिया जाता है। जिस तरह आपने वूल में भी पढ़ा था कि वूल दो तीन वूल्स को लेकर के, दो तीन वूल के फिलामेंट को लेकर के एक मजबूत उसको ट्विस्ट ऐसे किया जाता है ताकि वो जो है एक मजबूत ऊन बन के तैयार हो। उसी तरह सिल्क में भी दो तीन सिल्क के फिलामेंट्स को लेकर के, आप लोग यहाँ देख सकते होंगे, दो तीन सिल्क के फिलामेंट्स को लेकर के जो है एक सिल्क का धागा बनाया जाता है। यानी कि ये इन दो को मोड़ करके इन इन दोनों को ट्विस्ट किया, ये एक बन गया, इन दोनों को ट्विस्ट किया, ये एक बन गया, फिर इन दोनों को ट्विस्ट किया, फिर ये एक मजबूत धागा आप देख सकते हैं बन करके तैयार हो चुका है। सो स्टेप नंबर सिक्स है, single filaments are washed, dried and twisted to form yarn. वही के जो सिंगल फिलामेंट्स होते हैं उनको जो है ड्राई यानी कि उनको सुखाया जाता है, सॉरी उनको धुला जाता है अच्छी तरह, उसके बाद उनको डाई किया जाता है, कलर्स डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में डाई किया जाता है, उसके बाद जो है उनको सुखाया जाता है, फिर उनको जो है ट्विस्ट किया जाता है एक मजबूत धागा बनाने के लिए। The texture of the fabric depends on the manner of twisting के जो मजबूतनेस और सॉरी फाइननेस और जो टेक्सचर होता है वो इस बात पे डिपेंड किया जाता है, मतलब करता है कि उसको कितनी बार ट्विस्ट किया गया है। कि अगर उसको सिंगल इस तरह ट्विस्ट किया गया है तो वो एक पतला धागा बन करके तैयार होगा, या फिर उसको तीन स्टेप में ट्विस्ट किया गया है तो वो और ज़्यादा मजबूत धागा बन करके तैयार होगा। तो इस तरह से हमारा जो ये सेरिकल्चर का जो प्रोसेस है, प्रोडक्शन का प्रोसेस है, वो ख़त्म होता है। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है, हम पढ़ते हैं इसको। Some time artificial silk is sold as natural silk, के कभी कभी जो आर्टिफिशियल सिल्क होता है यानी कि जो मैन मेड सिल्क होता है, आप लोग अभी जानते ही होंगे कि आजकल जो है हर चीज़ का आर्टिफिशियल रूप आ चुका है। आजकल आपको चावल भी बाज़ार में आर्टिफिशियल मिल जाएंगे, आजकल आपको अंडे भी बाज़ार में आर्टिफिशियल मिल जाएंगे, प्लास्टिक के अंडे होते हैं। आपने अभी कुछ दिनों पहले एक बात रिवील हुई तो थी, आपने सुना ही होगा। और जो है समटाइम आर्टिफिशियल के समटाइम जो आ, मतलब कभी कभी नकली रेशम जो है वो असली यानी कि वो नेचुरल सिल्क की जगह पर यूज़ किया जाता है। The difference between the two can be found out by burning a small piece of fabric, कि इन दोनों में जो हम डिफरेंस का पता लगा सकते हैं कि कौन सा नेचुरल है और कौन सा आर्टिफिशियल है, कि हम जो है एक सिल्क का एक फैब्रिक का टुकड़ा लेंगे, यानी कि एक कपड़े का जो सिल्क का कपड़ा होता है उसका टुकड़ा लेंगे, जो उसको जो है हम आग में जलाएंगे। एक सिल्क का टुकड़ा लिया हमने, उसको हम आग में जलाएंगे और अगर वो जलने वाला कप, कपड़े के अंदर से out by burning fabric, artificial silk when burn small smells like a burn paper, लेकिन अगर जो जो सिल्क जो है वो आर्टिफिशियल होगा तो उसकी महक जो होगी, उसकी स्मेल जो होगी वो बिल्कुल एक जले हुए पेपर की तरह होगी। तो इससे हम पता लगा सकते हैं। और natural silk when burned smell like burning hair, और जब नेचुरल सिल्क जो है वो जलाया जाएगा तो जिस तरह बाल जलाते हैं या फिर मतलब कभी कभी आपके बाल जो है कर्लर वगैरह से जल गए होंगे तो आपको जैसी महक आती है उसी तरह की जो है नेचुरल सिल्क से भी स्मेल आती है। तो इससे हम पता लगा सकते हैं कि कौन सा नेचुरल है और कौन सा आर्टिफिशियल है। तो चलते हैं, देखते हैं आगे कौन सा टॉपिक है हमारा। आगे हमारा टॉपिक है हेल्थ हजार्ड्स इन सेरिकल्चर, यानी कि सेरिकल्चर यानी कि सिल्क इंडस्ट्री में जो लोग काम करते हैं, जो वर्कर्स होते हैं, उनको कौन कौन सी बीमारियां होने का ख़तरा होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Some of the health hazards associated with sericultures are sericulture are के कुछ जो है बीमारियां, कुछ जो है सेहत को नुकसान पहुंचाने वाली बीमारियां जो कि सेरिकल्चर यानी कि सिल्क के प्रोडक्शन में जो है इंक्लूड होती हैं, या फिर जो वर्कर्स होते हैं उनको अक्सर हो ही जाती हैं उस तरह की बीमारियां। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नंबर वन जो है handling of dead worm worms with bare hands contribute to infections and illness। के मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो जो कीड़े वगैरह होते हैं उसमें बैक्टीरिया होते हैं, उसमें इन्फेक्शनस वायरसेस वगैरह होते हैं। तो उनको जो है जब कोई भी वर्कर उनको बेयर हैंड्स यानी कि नंगे हाथों से उनको आ, मरे हुए जो कीड़े होते हैं, क्योंकि प्यूपा उनको गर्म पानी में रख करके, कुकुन्स को गर्म पानी में रख करके उनका जो है अंदर के कीड़े को मार दिया जाता है। तो वो जो मरे हुए कीड़े होते हैं उनको कोई कुछ कुछ वर्कर्स जो है ऐसे ही उठा लेते हैं उनको, यानी कि नंगे हाथों से उठा लेते हैं, तो उससे जो है उनको इन्फेक्शन हो सकता है, उनको वायरस वायरल डिसीज़ हो सकती है, उनको जो है बैक्टीरियल डिसीज़ हो सकती है। सो एंड इलनेस, और उनको बीमारी यानी कि उनको बुरा बैड फील हो सकता है। Workers generally need to dip their bare hands into hot water and जज by touch whether the fine threads of silk have loosened enough to be worn. के जो है जो वर्कर्स होते हैं उनको जो है अक्सर गर्म पानी में अपना हाथ डुबाना पड़ता है और उसके बाद जब गर्म पानी से निकाल करके वो जो लूजन फिलामेंट्स यानी कि जो आपने अभी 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 पढ़ा कि गर्म पानी में डालने से कुकून को उसका जो फिलामेंट होता है वो लूज़ हो जाता है यानी कि ढीला हो जाता है, तो उसको अब भाई उसको निकालना तो पड़ेगा ही ना उससे। तो वो जो गर्म पानी में अपना गर्म हाथ सॉरी गर्म पानी में जो हाथ डालते हैं तो उससे भी उनको बीमारी हो सकती है। This causes blister and open wounds injuries leading to infection. के अगर उनके हाथ कहीं से कटा हुआ है या कहीं पे उनको चोट लगी हुई है तो उसमें उन उस चोट में या फिर उस हाथ कटे हुए में इन्फेक्शन हो सकता है। तो ये सब हेल्थ हजार्ड्स हैं। और नंबर टू है standing almost continuously for twelve to sixteen hours a day के जो है बारह से सोलह घंटे एक दिन में खड़े रहना, खड़े होकर काम करना, इससे आपकी बैक पेन हो सकता है, पैर में दर्द हो सकता है, बहुत सारी इससे तो बहुत ज़्यादा। और दिमाग आपका जो है मतलब आपको पता होगा कि हमारा माइंड ब्रेन जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा आपका ब्रेन आठ से नौ घंटे जो है वो कंटिन्यूअसली एनर्जेटिक जो है वर्क कर सकता है, लेकिन जहाँ आपको दस घंटे मुकम्मल होते हैं आपका ब्रेन की एक्टिविटी जो है वो स्लो होनी शुरू हो जाती है। आपने देखा भी होगा हम लोग सुबह उठते हैं पाँच बजे छः बजे, एकदम माइंड रिफ्रेश रहता है और एकदम उठे उठे रहते हैं, लेकिन जैसे ही दोपहर के बारह एक बजने वाले होते हैं तो हम लोगों का सर में दर्द होने लगता है, यानी कि हम लोग थक जाते हैं बहुत ज़्यादा सुबह की सारी एक्टिविटीज़ से, क्योंकि सुबह बहुत सारे काम होते हैं करने के लिए। तो इसी तरह जो है उन वर्कर्स को भी कमर कमर दर्द का सामना करना पड़ता है, क्योंकि वो लोग सॉरी क्योंकि वो लोग खड़े रहते हैं बहुत सारे बहुत ज़्यादा घंटों के लिए और बहुत देर तक खड़े रहते हैं और काम करते रहते हैं। So reeling the fine silk threads may lead to health disorder like backache, spine and vision related problem. और जब हमारा, आपने सुना ही होगा, जब हमारा दिमाग जो है काम करना, मतलब जब हमारे दिमाग थका हुआ रहता है तो सबसे ज़्यादा हमारा असर हमारी आंखों पे पड़ता है। Because हम लोग जो है आंखें एनी टाइम जब हम लोग जगे रहते हैं तो आंखें हमारी खुली रहती हैं और जो है सारी चीज़ को नोटिस करती रहती हैं। तो जब हमारा दिमाग जो है वो काम स्लोली स्लोली करता है तो सबसे ज़्यादा असर हमारी आंखों पे पड़ता है। और जब हम किसी चीज़ को गौर से देखते हैं तो हमारी आँख ख़राब हो सकती है उससे। सो, इस तरह से विज़न रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी उनको हो सकती हैं। और नंबर फोर है vapours from boiling cocoons and diesel fumes are from machines may lead to respiratory disease such as asthma and bronchitis। के जो अब जो कुकून्स को जो बॉईल किया जाता है गर्म पानी में, कुकून्स को जो उबाला जाता है, उससे जो स्मेल आती है, उससे जो वेपर निकलता है, उससे जो गंदी भाप निकलती है, या फिर जो मशीन्स में जो डीजल डाला जाता है, बड़ी बड़ी मशीन्स में डीजल डाला जाता है। अब भाई डीजल डाले डाला जाएगा तो वो जलेगा भी डीजल, जिस तरह कार वगैरह में, ट्रक वगैरह में डीजल जलता है, उससे स्मोकिंग पैदा होती है, उससे धुआं पॉल्यूशन पैदा होता है, उसी तरह उन मशीन से भी पॉल्यूशन पैदा होता है। और वर्कर्स वहीं रहते हैं, वहाँ पे धुआं, तो उनको जो है रेस्पिरेटरी सिस्टम यानी कि उनके लंग्स में प्रॉब्लम हो सकती है, उनकी जो है रेस्पिरेटरी जो रेस्पिरेटरी जो ऑर्गन्स होते हैं वो ख़राब हो सकते हैं और उनको सांस की प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे अस्थमा वगैरह होता है, वो इन्हीं सब चीज़ों से होता है, गंदी हवा में सांस लेने से अस्थमा होता है। ब्रोंकाइटिस यानी कि जो हमारी लंग्स में जो ब्रोंकिया होते हैं उन उनमें ख़राबी आ सकती है, उनमें जो है गंदी हवा भर सकती है। इस तरह से जो है आ, ये सब बीमारियां हो सकती हैं। नंबर फाइव है continuous exposure to noise made by spinning, winding machine and looms where the fabric is woven uh, may result in hearing disorders. Uh, बात सही है कि जब भी uh, जब जो है हमारा जब uh, हम जो है किसी चीज़ को, किसी तेज़ आवाज़ को बहुत देर तक सुनते हैं तो हमारे कान कान जो है ऐसा लगता है हमारा कान बजने लगे हों, हमारे दिमाग जो है अजीब मतलब अजीब तरह से वो वर्क करने लगता है। तो उसी तरह जो है जो वर्कर्स होते हैं वहाँ पर इतनी बड़ी बड़ी मशीन्स चलती हैं तो आवाज़ तो होगी वहाँ पे। आपने सुना होगा जब कोई प्रिंटिंग प्रेस जब चलती है तो उससे कितनी ख़तरनाक आवाज़ निकलती है, और जो लोग हार्ट के मरीज़ होते हैं उन लोगों को बहुत ज़्यादा जो है बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है।
इसी तरह जो है जो जो मशीन्स जो हैं वो जो कपड़ा बुनती हैं मशीन, जो सिल्क का कपड़ा जो है उसको लूम्स होते हैं बड़े बड़े, सिल्क का कपड़ा जहाँ पर बुना जाता है, तो वो मशीन्स भी बहुत तेज़ आवाज़ करती हैं, हेलीकॉप्टर की तरह आवाज़ करती हैं इतनी ज़्यादा, तो उससे जो है उनके कान भी ख़राब हो सकते हैं और वो जो है उनका हेयरिंग डिसऑर्डर यानी कि उनको सुनने की जो है कम सुनने की बीमारी हो जाती है, हो सकती है। तो इस तरह से ये सब हेल्थ हज़ार्ड्स हैं और हमें जो है इससे आ, हम एज ए स्टूडेंट हमारी responsibility बनती है कि हम बहुत ही अच्छे से पढ़ाई करें, इस Science के फील्ड में आगे बढ़ें और और हम जो है इन सारी जो हेल्थ हज़ार्ड्स हैं इनका हम सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करें और जो है हम नए नए इन्वेंशंस करें ताकि इन सारी चीज़ों से हमें छुटकारा मिल सके और अपने हम अपने इंडिया को जो है आगे बढ़ाएं। आ, हम अपने इंडिया को हर मामले में, टेक्नोलॉजी के मामले में सबसे ज़्यादा आगे बढ़ाएं, जिसमें और भी जो है और भी कंट्रीज़ बहुत ज़्यादा आगे हैं। सो, इंशाल्लाह हम इसको जो है फुलफ़िल करेंगे। एंड सो यहाँ पर हमारा चैप्टर जो है वो एंड हो जाता है। और अब let's remember एक एक्सरसाइज है, इसको भी कर ही लेते हैं हम लोग। सो, यहाँ पर वही एक्सरसाइज है, fill in the blanks with the correct words कि जो है यहाँ पर दो ऑप्शंस दिए गए हैं, इसमें से जो करेक्ट ऑप्शन है उसको भरना है। सो नंबर वन है the process of removal of fleece from an animals animal is called, कि जो एनिमल uh, के जो यानी कि किसी भी एनिमल के बालों को उतारना, फ्लीस को उतारना, उसके हेरी कोट को उतारना, उसके प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं। स्कोरिंग तो नहीं बोलेंगे, स्कोरिंग तो उसको बोलते हैं कि उसको जो है स्कोरिंग दूसरी चीज़ को बोलेंगे, लेकिन इसको बोलेंगे हम शेयरिंग। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा, आप लोग भर सकते हैं shearing. Silk is produced by the alpaca camel. Alpaca camel से आपको जो है ऊन मिलता है, सिल्क नहीं मिलता है। Silk is produced by the silk worm. The filament secreted by silk worms are made up of glucose. Glucose का यहाँ पर कहीं जिक्र आया ही नहीं है। तो जो आ, मैंने आपको पहले भी बताया था कि हमारे बाल और सिल्क के जो फिलामेंट होते हैं वो सारे प्रोटीन से बने हुए होते हैं। सो यहाँ पर राइट आंसर होगा हमारा protein. Protein.
नंबर फोर है the silk filament are taken out from the cocoon by a process called, के जो सिल्क फिलामेंट जो हैं वो कुकून से जो निकाले जाते हैं या कुकून से उसको जो है मतलब हाँ निकाला ही जाता है। सो, उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? शेयरिंग। शेयरिंग नहीं कहते हैं, शेयरिंग तो उस प्रोसेस को कहते हैं जिससे फ्लीस जो है रिमूवल, फ्लीस का रिमूवल होता है, उसको हम कहते हैं रीलिंग। सो फ्रेंड्स, फाइनली आज का ये चैप्टर जो है वो एंड होता है। अगली वीडियो में हम एक्सरसाइजेज लेकर के आएंगे और आज की वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगर आपको ये वीडियो ज़रा सी भी फ़ायदेमंद लगे तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, और इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और बेल आइकन पर भी ज़रूर जो है क्लिक कीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन जल्द से जल्द और सबसे पहले मिल जाए। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।